हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शालिनी। ghar ka khana में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ मिर्च के अचार की रेसिपी, जो बहुत ही आसान तरीके से मैंने एकदम स्वादिष्ट मिर्च का अचार डाला है, जो बहुत ही पसंद आएगा आपको। और बहुत ही आसान तरीके से और कम मसालों में आप इस अचार को बनाकर तैयार करेंगे। ये मैंने मिर्चें ले ली हैं, ये अचार वाली मिर्चें, इसके मैंने चार फाक बना लिए हैं। अब मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं। ये मैंने एक चम्मच मेथी ली है, दो चम्मच बड़े सौंफ ली है और एक चम्मच सरसों ली है, दो चम्मच धनिया लिया है और एक चम्मच कलौंजी ली है। नमक स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। अब इन मसालों को मैं पहले हल्का सा भूनकर इन्हें पीस लूँगी। अब इधर मेरी मिर्चें तैयार हैं। ये मैंने एक घंटा पहले काट कर और दस मिनट के लिए धूप में रख दी थी। अब मैंने मसाला पीस लिया है। सबसे पहले मैंने जो मसाले पीसे थे वो डाल दिए हैं। अब इनमें मैं नमक डालूँगी। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। ये बहुत ही फटाफट अचार बनकर तैयार हो जाएगा। आप इस अचार को तुरंत भी खा सकते हैं और रख के भी खा सकते हैं, स्टोर भी कर सकते हैं। अब मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल लिया है और एक चम्मच जो कलौंजी ली थी वो भी मैंने डाल ली है। अब इसमें मैं तेल डालूँगी। तेल मैंने दो बड़े चम्मच डाला है। अब इन मसालों को खूब अच्छी तरह मैं मिला लूँगी। ये अगर मैं भरकर मिर्चें डालती, ये अचार वाली मिर्च है, तो इनमें बहुत ज़्यादा मसाला मुझे बनाना पड़ता। ये हमारे कम मसाले में और अचार बनकर तैयार हो जाएगा। अब इसे हम खूब अच्छी तरह मिला लेंगे, जिससे हर मिर्च पर हमारा मसाला चिपक जाए। थोड़े टाइट हाथ से ही मसलेंगे जो मिर्चें हमारी। और अगर आपको स्टोर करके रखना है तो आप इन्हें दो तीन दिन धूप में डालकर सुखा लें। जिस बर्तन में आप रखेंगे उसमें आप डालकर उसके बाद दो तीन दिन के बाद आप इसमें तेल डालें। जब हम मिर्चें हमारी पच जाएंगी, ये कम रह जाएंगी, तब हम इनमें तेल डालेंगे। मसाला हमारा थोड़ा कम रह गया, मैंने और मसाला डाला है कि मसाला मैंने पहले बचा लिया था। और आधा चम्मच तेल डाल लिया है, बड़ा चम्मच। अब इन्हें मिला लेंगे। मसाला खूब हमारा हो गया है, कम नहीं है मसाला, खूब अच्छी तरह मैंने मिला लिया है। अब इस अचार को कम से कम हम दो तीन महीना खा रख कर खा सकते हैं, साल भर भी रख सकते हैं।
मसाले आप भूंज कर लें। अब इस तरह मसाला मिलकर तैयार है। अगर मेरे अचार की मिर्च की, मिर्च के अचार की रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन बटन दबाना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले। अब मैं इसे कम से कम दो घंटे के लिए धूप में सुखाकर फिर डिब्बे में भरकर उसके बाद तेल डालूँगी। तेल मैं अभी नहीं डालूँगी, तेल डालूँगी मैं दो दिन के बाद। और बर्तन में आपके पानी नहीं होना चाहिए, सूखा हुआ बर्तन।